आज की वीडियो में बात करते हैं हमारे पास ही कोशन दिया हुआ है y is equal to sin inverse 2x under root 1 minus x square ठीक है इसका हमें क्या करना है differentiation यानी alkaline करना है तो alkaline करने के लिए हम सीधी से यही करेंगे x के जगा कुछ माल लो x के जगा क्या कर लो कुछ माल लो अब x के जगा हम क्या माने जिससे काम हो जाए यदि हम x के जगा यह माल ले तुम्हारे पास कोश थीटा यह कोश थीटा माल लो sin थीटा माल लो माल ले तुमने x के जगा क्या माल लिया कोश थीटा ही माल लो x के जगा तुमने क्या माल लिया cos theta, अब जब हम cos theta मानेंगे तो तुम्हारे पास y is equal to कितना हो जाएगा, यह हो जाएगा sin inverse, कितना हो जाएगा sin inverse 2 इस x के जगा कितना रख दो cos theta, और यह रहेगा under root 1 minus cos square theta हो जाएगा, x के जगा कितना रखोगे cos theta रखोगे तो हो जाएगा square, अब तुम्हें यह पता है कि sin inverse यह तो ऐसी रहेगा 2 cos theta into 1 minus cos square theta क्या होता है sin square theta तो हम इस जगा क्या लिख सकते हैं यह लिख सकते है, sin square theta square से root क्या हो जाएगा, खतम हो जाएगा क्योंकि 1 minus cos square theta की value कितनी होती है, sin square theta square से root खतम, इस square से root तुट को हटा दो तुम्हारे पास कितना बज जाएगा, Sin inverse 2 cos theta 2 ठीक है into यह कितना रह जाएगा, Sin theta, अब यह अच्छे तरीखे से पता है, Sin inverse 2 sin theta into cos theta, यह किसका formula होता है? यह होता है, Sin 2 theta का, Sin से Sin inverse क्या हो गया? हट गया, तुम्हारे पास कितना बच गया? 2 theta बचेंगे यानि y is Guide to कितना बचेंगे? 2 theta यहां से देखो x वरावर तुम्हारे पास क्या था? cos theta था इसको इधर ले गए cos 2 theta cos theta था, sorry x वरावर कितना था? cos theta इसको इधर ले गए तो theta की value तुम्हें कितने मिल गई? cos inverse x तो यहां रख दो y is equal to 2 इस theta के जगा देखो यहां से रखेंगे यह इधर जाएगा तो किसका देखो हम यहां से theta की value निकालेंगे तो इधर जाएगा तो किसका होगा inverse का यानि cause inverse x 2 तो ठीक है अब dy over dx कर दो तो कितना आ जाएगा cause inverse x का कितना होता है minus 1 upon under root 1 minus x square ठीक है तो इसको लिख सकते हो minus 2 upon under root 1 minus x square इस तरीके से क्या कर सकते हो differences कर सकते हो यानि कि तुम्हें पहले x को कुछ मानना पड़ेगा ठीक है x को देख हमने क्या माल लिए cause theta sin theta भी माल लो तो भी यह easily हो रहा है ठीक है तो यह हमारा question हो गया झाल